नमस्कार दोस्तों आप सभी का मेरे चैनल Creative Mind में स्वागत है दोस्तों अगर आप gardening करते हैं तो आपको मालूमी होगा कि NPK खाद क्या होता है और यह कैसे काम करता है अगर नहीं जानते हैं तो कोई बात नहीं आपको मैं NPK खाद के बारे में पूरी जानकारी देने वाला हूँ दोस्तों सबसे पहले हम जान लेते हैं कि NPK खाद क्या होता है NPK खाद एक ऐसा खाद है जिसमें nitrogen, phosphate, potassium ये तीनों जो हमारे पौधों के लिए बहुत जरूरी है वो अलग-अलग मात्रा में इसमें पाए जाते हैं दोस्तों एक स्वस्थ पौधों के लिए बहुत प्रकार के पोशक तत्तों की आवस्यक्ता होती है जिसमें NPK पौधों के लिए प्रमुख है जो पौधों के लिए बहुत जरूरी है दोस्तों पौधों के विकाश के लिए इस खाद को पौधों के जड़ों में या उसके आसपास या उपरी भागों में भी दे सकते हैं दूसरी खाद की तुलना करें तो यह खाद पौधों में तुरंत असर दिखाती है क्योंकि इस खाद को गमले में डालने पर पौधे सिग्र ही अपने भोजन के रूप में ग्रहन कर लेते हैं दोस्तों नाइट्रोजन पेड पौधों के हर हिस्षे यानी पतियों, साखाओं, यादी के विकास में मदद करता है पौधों में क्लोरोफिल यानी हरे हिस्षे को बनाने में मदद करता है फोस्फोरस खाद फल फूल के लिए जरूरी है जब पौधों पर फूल फल लगना शुरू होती है उस समय पोटाश्यम देना सबसे उत्तम माना जाता है साथी पौधों के जड़ और तने को मजबूत और उसके विकास में सहयोग करता है दोस्तों इस परकार पौधों के समूचित विकाश के लिए या तीनों एलिमेंट्स NPK यानि नाट्रोजन, फोस्फेट और पोटाशियम अत्यन्त आवस्यक माने गए है NPK आपको करीब के किसी भी दुकान में मिलना संभव नहीं है आप इसे ओनलाइन स्टोर से मंगा सकते हैं दोस्तों आपको NPK खाद Amazon या फिर Flipkart में मिल जाएगा मैं NPK Flipkart से मंगाया हूँ मैं आपके सामने आए हुए पैकेट को अनबॉक्सिंग करूँगा और उसका कैसे इस्तेमाल करते हैं बताऊँगा ओनलाइन से पैकेट आ चुका है या हाफ केजी का पैकेट है और मैं इसे 150 रुपे में खरदा हूँ चलिए अब उसका अनबॉक्सिंग करते हैं अगर ज्यादा गर्मी पड़ रही है तो मैं आपको सला दूँगा कि आप नाइट्रोजन का कम ही इस्तेमाल करें अगर ज्यादा गर्मी नहीं पड़ रही है तो आप इसका इस्तेमाल करें और यह आपके लिए बहुत ही फायदे मंद होगा आप इसको 10 से 15 दिन बाद अपने गार्डन में दे सकते हैं इसके अलावा मैं आपको कहना चाऊंगा कि आप इसका घोल बनाकर अपने पौधों पे भी छिड़काओ कर सकते हैं छिड़काओ करने के लिए एक लीटर पानी में एक चम्मच एनपी के डालें उसको बाद में उसका घोल बनाकर पूरे पौधों पर अच्छी तरह से छिड़काओ भी कर सकते हैं दोस्तों अगर यह पोश्ट अच्छा लगा तो लाइक करें सस्क्राइब करें और बायतरब बेल आइकन भी दबा दें धन्यवाद अब्सक्राइब करें सकते हैं